कौन से ऐसे breakout stocks हैं जो आने वाले वीक में रहेंगे मेरी रेडार पे और आने वाले वीक में हमें काफी trading का अच्छा मौका दे सकते हैं, देखेंगे हम लोग आज के वीडियो में। Welcome to Investographer, मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द इन्वेस्टोग्राफर्स लिख दो। आज के वीडियो का लाइक का टारगेट है 500 लाइक्स, तो देखते हैं क्या हम लोग 500 लाइक इस वीडियो पे कर पाते हैं। और जैसे ही आप लाइक का बटन दबाते हो, जो लाइक का नंबर आपको दिखता है वो भी कमेंट सेक्शन के अंदर डाल देना। अब stocks की तरफ आगे बढ़ने से पहले जल्दी से एक बार हम ओवरऑल मार्केट के ऊपर बात कर लेते हैं। nifty का चार्ट पैटर्न देख लेते हैं कि nifty के अंदर हमें क्या देखने को मिल रहा है। उसके बाद हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से stocks हैं जिनके ऊपर अगले वीक मेरी नजर रहेगी। nifty की अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जैसा कि हम लोगों ने इस वीक देखा कि nifty ने स्टार्टिंग में थोड़ा सा रिट्रेस किया, बट उसके बाद एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूव दिया। वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे को हमें बहुत स्ट्रॉन्ग मूव nifty में देखने को मिला एंड जो फेड की मीटिंग को लेकर के फियर था मार्केट के अंदर वो काफ़ी हद तक हमें कम होता हुआ दिखा। एंड जो कमेंट्री फेड की तरफ से आई कि रिसेशन के चांसेस थोड़े कम हैं, तो इस कमेंट्री की वजह से मार्केट बहुत ज़्यादा बुलिश हो गया, मार्केट बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली ऑप्टिमिस्टिक हो गया एंड मार्केट के अंदर तीन दिन हमें लगातार काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूव आता हुआ दिखाई दिया है। ऐसे के अंदर थोड़ा सा मार्केट में हमें कॉशियस रहना ज़रूरी है, क्योंकि कभी भी मार्केट में अगर इस तरीके का यूफोरिया आता है या इस तरीके का ओवर ऑप्टिमिज्म आता है तो थोड़ा सा आपको कॉशियस होना ज़रूरी है। एज अ लॉजिकल इन्वेस्टर आपको अपना कॉमन सेंस यूज़ करके थोड़ा सा कॉशियस ऐसे मार्केट में होना ज़रूरी है। जैसा कि हम लोगों ने पिछले तीन दिनों में देखा कि मार्केट ने जो लगातार मूव दिया है वो बड़े-बड़े गैप्स को छोड़ करके मूव दिया है, गैप्स को फिल नहीं किया, बड़े गैप छोड़े, उसके बाद भी मूव कंटिन्यू किया। तो कहीं ना कहीं ये तो एक काफ़ी क्लैरिटी हमें मिल ही जाती है मार्केट के अंदर कि थोड़ा सा मार्केट में यूफोरिया या फिर जिसको हम सिंपल भाषा में अगर बोले तो पागलपन कहीं ना कहीं मार्केट में आया है पिछले दो तीन दिन में। और अगर हमें फ्रेश पोजीशंस बनानी है, फ्रेश ट्रेड्स अगर हमें लेने हैं मार्केट में, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अगर मार्केट में हमें ये जो पागलपन पिछले दो तीन दिन में आया वो अगर थोड़ा कूल डाउन होता हुआ दिखता है, थोड़ा हमें वहाँ पे कंसोलिडेट होता हुआ दिखता है मार्केट, तो नए पोजीशंस बनाने में हमारा रिस्क रिवॉर्ड बना रहेगा। अदरवाइज अगर हम नए पोजीशंस बनाते हैं तो वो रिस्क काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा वहाँ पे और थोड़ा सा हम कहीं ना कहीं अपने रिस्क मैनेजमेंट को कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ कर देंगे। तो ऐसे में मेरी पर्सनल प्रेफरेंस रहेगी कि जैसा कि इस वीक के स्टार्टिंग में हमें एक अच्छा खासा पुल बैक आता हुआ दिखा एंड फिर मूव कंटिन्यू होता हुआ दिखा, अगर वैसा ही कुछ होता है आने वाले दिनों में हमें थोड़ा पुल बैक दिखता है मार्केट में, थोड़ा कंसोलिडेशन दिखता है, बेसिकली जो 500-600 पॉइंट का एक लगातार मूव आया है उसका कहीं ना कहीं अगर थोड़ा कूल डाउन होता हुआ दिखता है तो नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी अच्छी होगी ट्रेड्स लेने के लिए। अदरवाइज थोड़ा सा रिस्क मैनेजमेंट पे ज़्यादा फोकस करना होगा, रिस्क मैनेजमेंट कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ होने के चांसेस हो सकते हैं। तो ऐसे में अगर nifty यहाँ पे थोड़ा सा रिट्रेस करता है, थोड़ा सा पुल बैक लेता है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंसोलिडेट करता है एंड फिर अगर मूव कंटिन्यू करता है तो हम लोग वहाँ पे ट्रेड्स लेने के लिए ज़्यादा अग्रेसिव होंगे और ज़्यादा अपॉर्चुनिटी trading के लिए देखेंगे।
इसी के साथ अब ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए उन stocks की तरफ आ जाते हैं जिन पे मेरी इस वीक नज़र रहेगी। और बेसिकली आज मैं कोई रैंडम stocks डिस्कस करने की बजाय एक पर्टिकुलर सेक्टर जिसके अंदर हमें काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिख रहा है उसके stocks आपके साथ डिस्कस करना पसंद करूंगा। सेक्टर का नाम है बैंक सेक्टर। जैसा कि हम लोगों ने देखा है bank nifty के अंदर हमें काफ़ी अच्छा एक ब्रेकआउट उसके चैनल पैटर्न का आता हुआ दिख रहा है। अगर मैं आपको चार्ट के अंदर वो चीज़ दिखाने की कोशिश करूं तो जैसा कि आप देख सकते हो, जो अगर हम लोग प्रीवियस इसके स्विंग हाइज को अगर टच करके एक ट्रेंड लाइन अगर डेवलप करते हैं तो वहां पे एक हल्का सा रेजिस्टेंस लेने के बाद, हल्का सा पुल बैक लेने के बाद वहां से bank nifty ने हमें काफ़ी बढ़िया ब्रेकआउट दिया है। तो ऐसे में जो बैंकिंग के stocks होते हैं वो कहीं ना कहीं ज़रूर हमारे रेडार पे होने चाहिए, क्योंकि अगर मार्केट के अंदर मोमेंटम कंटिन्यू होता है तो बैंकिंग सेक्टर हमें अच्छा परफॉर्म करता हुआ डेफिनेटली दिखाई दे सकता है। ऐसे के अंदर बिना समय वेस्ट करते हुए सीधा हम लोग आ जाते हैं बैंकिंग के इंडेक्स के जो stocks हैं, जो मेजर बैंक्स हैं, जिनके चार्ट पैटर्न को हम ट्रैक कर सकते हैं और आगे आने वाले वीक के अंदर उनके लिए trading प्लान अपना बना के रख सकते हैं। किस तरीके के मूवमेंट्स उनमें आते हैं तो हम अपने ट्रेड्स उसमें डिसाइड कर सकते हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा स्टॉक जो बैंकिंग के अंदर है HDFC bank. अगर HDFC bank के चार्ट पैटर्न की तरफ हम इस टाइम पे ध्यान देते हैं तो दो तीन चीज़ें हमें यहाँ पे अच्छी बुलिशनेस की तरफ इंडिकेट कर रही है। सबसे पहली चीज़ है कि यहाँ पे अगर हम एक शॉर्ट टर्म चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे हमें एक inverted head and shoulder type pattern दिख रहा है, जिसका हमें काफ़ी बढ़िया ब्रेकआउट भी यहाँ पे होता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ अगर हम फ्राइडे के मूवमेंट की बात करें तो फ्राइडे को हम देख सकते हैं HDFC bank ने 200 EMA यानी रेड कलर की जो लाइन आपको यहाँ पे दिख रही है उसके ऊपर ओपनिंग दी, थोड़ा सा रिट्रेस हुआ बट वापस से क्लोजिंग तक हमें एक अच्छा बाउंस बैक बैंक ने दिया है। एंड सबसे बढ़िया बात है कि इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट हुआ, मेजर EMA 200 EMA के ऊपर बैंक हमें जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में डेफिनेटली आने वाले दो तीन दिन में अगर यहाँ पे एक अच्छे रिस्क रिवॉर्ड के साथ एंट्री हमें मिलती है तो डेफिनेटली एक शॉर्ट टर्म ट्रेड के हिसाब से इसमें डेफिनेटली कंसिडर किया जा सकता है। इसी के साथ नेक्स्ट जो मेजर बैंक आ जाता है कोटक बैंक। कोटक बैंक की अगर हम बात करें तो अगेन कोटक बैंक में अगर स्ट्रक्चरली हम बात करें तो बहुत ज़्यादा मेजर कुछ एक्शन नहीं हुआ है, बट ओवरऑल अगर हम बात करें तो एक काफ़ी अच्छे रिट्रेसमेंट के बाद, काफ़ी एक डीप पुल बैक के बाद जो कि रिजल्ट के बाद आता हुआ दिखा, उसके बाद वापस से बैंक ने बाउंस बैक दिया है। ऐसे में जो इसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे हो जाता है वो 1850 के अराउंड लेवल हो जाता है। अगर क्लियरली हमें बैंक 1850, 1855 के लेवल के ऊपर जाता हुआ दिखता है तो वहाँ पे एक trading की अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली इसमें देखी जा सकती है। अब काफ़ी लोगों का सवाल ये होगा कि जो ट्रेड्स मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उसमें से मैक्सिमम ट्रेड्स इमीडिएटली यानी कल ही जा करके लेने के लिए रेडी नहीं होते हैं, तो ऐसे में हम किस तरीके से डिसाइड करेंगे कब हमें उनमें ट्रेड लेना है। तो या तो अगर आप थोड़े एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो डेफिनेटली आप अपने खुद से उसको ट्रैक कर सकते हो, खुद से जो मैं यहाँ पे स्ट्रैटेजी डिस्कस कर रहा हूँ उसको फॉलो अप कर सकते हो। बट अगर अभी आप उतने एक्सपीरियंस नहीं हो या उतना कॉन्फिडेंस आपको नहीं है या कहीं ना कहीं आपको उतना कॉन्फिडेंस नहीं आता है ट्रेड लेते वक्त कि क्या हम सही ट्रेड ले रहे हैं या नहीं ले रहे, तो जितने भी stocks हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं उसके अलावा जो stocks हमारे और रेडार पर होते हैं। तो इन सब stocks के अंदर कभी भी अगर अच्छी एंट्री की अपॉर्चुनिटी बनती है या जो ट्रेड प्लान हमने डिस्कस किया है वो अगर हमें ट्रिगर होता हुआ दिखता है कि अब इसमें एंट्री ली जा सकती है, अब इसमें बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड के साथ, छोटे से स्टॉप लॉस के साथ और काफ़ी बढ़िया targets हमें देखने को मिल रहे हैं, तो हमारा Big Bulls Club है उसके अंदर हम इसको शेयर कर देते हैं। तो अगर आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठाना चाहते हो कि जब भी कोई बढ़िया trading की अपॉर्चुनिटी सही टाइम पे आती है, कोई अच्छी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी अच्छे लेवल्स पर आती है, अगर आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठाना चाहते हो तो Big Bulls Club की लिंक आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट के अंदर, उसको आप ज्वाइन करने के लिए देख सकते हैं। उससे आपका फ़ायदा ये हो जाता है कि सही ट्रेड, सही अपॉर्चुनिटी सही समय पर आपको मिल जाती है। साथ ही साथ जो मार्केट में आपका कंफ्यूजन होता है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। और डेली 2:30 PM पे हम एक वॉइस कॉल रखते हैं हमारे Big Bulls Club के Telegram ग्रुप के ऊपर, जिसमें डायरेक्टली आप हमसे बैठ करके बात कर सकते हो, डायरेक्टली आप अपने सवाल हमसे पूछ सकते हो और हम अपने एक्सपीरियंस के साथ आपको गाइड करने की कोशिश करते हैं। तो इन सारी चीज़ों का फ़ायदा अगर आप उठाना चाहते हो तो Big Bulls Club डेफिनेटली आपको ज्वाइन करना चाहिए। और मैं सजेस्ट करूंगा कि जिस तरह का वॉलेटाइल मार्केट आजकल चल रहा है, अगर आप एक न्यू कमर हो तो डेफिनेटली आपको अपने रिस्क मैनेजमेंट को और अपने कैपिटल प्रोटेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से Big Bulls Club जरूर ज्वाइन करना चाहिए, ताकि आपका जो एक्सपीरियंस होता है मार्केट में वो स्मूथ हो और कहीं ना कहीं बड़ी गलतियां करने से आप बच सकते हो मार्केट के अंदर। तो इन चीज़ों के लिए Big Bulls Club आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप सिक्स मंथ का प्लान ज्वाइन करते हो तो उस पर काफ़ी बढ़िया इस टाइम पे डिस्काउंट भी चल रहा है। आगे बढ़ते हैं हमारे एनालिसिस में। कोटक बैंक के बाद अगर हम बात करें तो अगला सबसे बड़ा जो स्टॉक है ICICI bank. ICICI bank की अगर हम बात करें तो अगेन रिसेंटली हम लोगों ने Big Bulls Club में जैसे ही इसने 770 का ब्रेकआउट दिया था तो वहां पे रिस्क रिवॉर्ड और मोमेंटम के हिसाब से काफ़ी बढ़िया चार्ट पैटर्न इसका बन रहा था और एग्जैक्टली हम लोगों ने 770 के ब्रेकआउट होते ही नाइनटीन्थ जुलाई को इसके अंदर एंट्री बनाई थी एंड वो एंट्री अभी तक हमने होल्ड कर रखी है। एंड अगर हम लोग बात करें फ्रेश एंट्री के लिए तो फ्रेश एंट्री के लिए भी आईसीआईसीआई बैंक अच्छा दिख रहा है क्योंकि मोमेंटम इसके अंदर अच्छा है, बट डेफिनेटली मैं सजेस्ट करूंगा कि एक दो दिन हम इसके अंदर वेट करें क्योंकि ऑलमोस्ट ये अपने रेजिस्टेंस जोन पर ही चल रहा है। ऐसे के अंदर मार्केट में अगर एक पुल बैक आता है तो हमें आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा नीचे आता हुआ दिख सकता है। एंड अगर थोड़ा नीचे आकर के बाउंस बैक देता है आईसीआईसीआई बैंक तो वहां पे फ्रेश बाइंग के लिए डेफिनेटली कंसिडर हम लोग कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला स्टॉक है वो है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक की अगर हम बात करें तो अगेन काफ़ी बढ़िया ब्रेकआउट एक्सिस बैंक ने दिया है 200 ईएमए के लेवल का। इसके अंदर भी हमें सिमिलर टू एचडीएफसी बैंक एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पे हल्का सा हमें फ्राइडे को ओपनिंग से रिट्रेसमेंट आता हुआ दिख रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर ये थोड़ा और नीचे आता है तो बेटर है कि हम इसको आने दें, बट अगर वापस से ये 700 के जोन के आसपास से बाउंस बैक लेता है तो डेफिनेटली 700 के आसपास छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के हम ट्रेड लेने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। एंड एक बार इसमें 740 के लेवल का ब्रेकआउट होता है तो इजीली हमें 800 से 820 30 के जोन के targets आराम से स्टॉक के अंदर मिल सकते हैं। एक्सिस बैंक के बाद बात कर लेते हैं एसबीआई की। तो एसबीआई के अंदर जैसे कि आपको पता है एक पीएसयू बैंक है और पीएसयू बैंक काफ़ी टाइम से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। Big Bulls Club में भी हमने पीएसयू बैंक में काफ़ी सारे PSU banks and in fact PSU bank के ईटीएफ के अंदर भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। एसबीआई की अगर हम बात करें तो काफ़ी हायर लेवल्स पर जाकर के अब थोड़ी सी हमें यहाँ पे दिक्कत आती हुई दिख रही है। मोमेंटम की भी अगर हम बात करें तो बहुत ही एक स्ट्रेट हमें मूव यहाँ पे आता हुआ दिखाई दिया है। तो ऐसे में थोड़ा सा यहाँ पे शायद हमें कूल डाउन होता हुआ दिखे तो वैसे के अंदर हम थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर हमें ब्रेकआउट मिलता है 550 के लेवल का तो फिर हम trading के लिए भी इसको कंसिडर कर सकते हैं। इसी के बाद नेक्स्ट जो बैंकिंग इंडेक्स के अंदर स्टॉक है वो है इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक के अंदर अगर हम बात करें तो मैं पर्सनली अभी थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं रहूंगा इसके अंदर ट्रेड लेने के लिए। रीजन बीइंग कि लोअर लेवल से हमें बहुत ही एक स्ट्रेट रैली इसमें आती हुई दिख रही है, बहुत क्विक मूव आता हुआ नीचे की साइड से हमें दिखाई दिया है। तो ऐसे के अंदर थोड़ा सा रिस्क फैक्टर इसमें ज़्यादा हो जाता है। ऐसे के अंदर अगर हमें यहाँ पे थोड़ा सा कूल डाउन होता हुआ दिखता है एंड फिर अगर मूव कंटिन्यू होता हुआ दिखता है तो इसमें ट्रेड लेना ज़्यादा बेटर होगा, वहाँ पे हमारी रिस्क मैनेजमेंट में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। इसी के साथ नेक्स्ट स्टॉक की तरफ आ जाते हैं तो एयू बैंक। एयू बैंक का अगर ओवरऑल चार्ट पैटर्न देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ओवरऑल अगर हम देखें तो एक higher high higher low pattern हमें यहाँ पे क्लियरली डेवलप होता हुआ दिख रहा है, जिसमें नीचे की साइड से अब हमें वापस से ऊपर मूव आता हुआ दिख रहा है। एंड ऐसे के अंदर फ्रेश बाइंग के लिए हम इसको ट्रिगर की तरह यूज कर सकते हैं। 607, 608 का लेवल, 607, 608 का जो जोन है, अगर ये ब्रेकआउट होता है एयू बैंक के अंदर, जहां पे ईएमए क्लस्टर भी हमें एंड होता हुआ दिख रहा है, अगर 67, 607, 608 का लेवल ब्रेकआउट होता है एयू बैंक में तो हम इसके अंदर फ्रेश trading के लिए देख सकते हैं और वहां पे बड़े ही इजीली हम 10 टू 20% के targets अपने रख सकते हैं। पहला टारगेट अप्रॉक्सीमेटली 670 के लेवल पे रहेगा एंड अगला टारगेट हमें 720, 730 के जोन पे इसमें देखने को मिल सकता है। तो काफ़ी बढ़िया targets मिल सकते हैं। बस ज़रूरी होगा कि ट्रिगर के लिए हम लोग इसमें वेट करें कि हमें 607, 608 के ऊपर एक अच्छी क्लोजिंग मिले, एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग मिले, तो वहाँ पे हम इसमें एंट्री लेने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला स्टॉक है फेडरल बैंक। तो फेडरल बैंक में इस टाइम पे मेरे हिसाब से क्योंकि ये जस्ट अपने रेजिस्टेंस जोन पे है तो यहाँ पे एंट्री लेने के लिए थोड़ा वेट करना चाहिए। ऑलरेडी Big Bulls Club में हम लोग इसमें काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट्स एंजॉय कर चुके हैं, जब हम लोगों ने इसमें अप्रॉक्सीमेटली 94-95 के जोन के अंदर एंट्री बनाई थी एंड वहां से लेकर के हम लोगों ने 106, 107 तक इसको राइड किया एंड वहां पे शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को हम लोगों ने प्रॉफिट बुक करने के लिए बोल दिया है। इसके बाद अगर हम देखें तो इसका जो मेजर रेजिस्टेंस है 110 के लेवल पे, अगर इस लेवल का हमें बढ़िया एक ब्रेकआउट मिलता है 110 के लेवल का तो हम लोग इसमें फिर से ट्रेड लेंगे एंड इसमें जो नेक्स्ट हमारा टारगेट रहेगा वो 125 से 127 के जोन में रहेगा। तो ईजिली वहां पे हम फर्दर 10 टू 15% प्रॉफिट्स के लिए देख सकते हैं। फेडरल बैंक के बाद बात कर लेते हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की। एक काफ़ी छोटा बैंक है और रिसेंटली अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा डाउन ट्रेंड में रहा है। अब अगर हम इसका देखें तो ये अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस जोन यानी 38 के लेवल पे क्लियरली हमें आता हुआ दिख रहा है। बट इशू इसमें यही रहेगा कि इसका रिजल्ट हमें आता हुआ दिख रहा है एक दो दिन में, तो थोड़ा सा हम उसको लेकर के कॉशियस रह सकते हैं। एक बार रिजल्ट का जो रिएक्शन है वो स्टॉक के अंदर हो जाए फिर हम इसके अंदर trading के लिए कंसिडर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इसने एक स्ट्रॉन्ग मूव दिया है रिजल्ट के जस्ट पहले, तो थोड़ा सा हम इसके अंदर कॉशियस रहेंगे और ज़्यादा रिस्क अभी नहीं लेंगे। इसके बाद इसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ आकर के देखते हैं तो वो है Bandhan bank. Again Bandhan bank lower side पे हमें कंसोलिडेट होता हुआ दिख रहा है, बट ओवरऑल जिस तरह का ट्रेंड है स्टॉक का लॉन्ग टर्म के अंदर, मैं पर्सनली प्रेफर नहीं करूंगा स्टॉक के अंदर ट्रेड करना, तो बेसिकली मैं इसको अवॉइड करना ही पसंद करूंगा। इसके बाद दो तीन पीएसयू बैंक के जो स्टॉक्स थे उनको देख लेते हैं, क्योंकि पीएसयू बैंक्स के अंदर रिसेंटली हमने देखा है कि अच्छा ट्रेंड हमें डेवलप होता हुआ दिख रहा है, तो ऐसे के अंदर अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी शॉर्ट टर्म trading के लिए बनती है तो उसको भी हम कवर कर सकते हैं। अगर बैंक ऑफ बड़ौदा की हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं तो बैंक ऑफ बड़ौदा को अगर हम लोग देखें तो रिसेंटली Big Bulls Club में हमने इसको 105, 106 के लेवल के आसपास बाई किया था। रिसेंटली इसने हमारा जो पहला टारगेट था 120 का उसको अचीव कर लिया है। वहाँ पे हमने रिसेंटली इसको थर्सडे फ्राइडे को थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी बुक किया। अब हमें थोड़ा सा यहाँ पे पुल बैक आता हुआ दिख रहा है। ऐसे में अगर नेक्स्ट वीक ये पुल बैक कंटिन्यू होता है तो शायद हमें ये पुल बैक 110-12 के लेवल तक भी जाता हुआ दिखे, एंड वहाँ से अगर बाउंस बैक कंटिन्यू होता है तो हम इसमें एक नई trading अपॉर्चुनिटी या और ऐड करने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें कैनरा बैंक, तो अगेन कैनरा बैंक में हमने Big Bulls Club में 209, 210 के लेवल्स पे बाइंग करी थी। वहां से हमें काफ़ी बढ़िया मूव भी आता हुआ दिख रहा है। रिसेंटली हमने थोड़ा बहुत इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया है। अब देखते हैं आने वाले दिनों में अगर इसमें फिर से पुल बैक आता है, लोअर साइड पे हमें 210, 212, 213 इन लेवल्स तक आता हुआ दिखता है पुल बैक, और वहां से अगर फिर से मूव कंटिन्यू होता है जैसे यहाँ पे हमें होता हुआ दिखा, तो हम इसमें एक और trading की अपॉर्चुनिटी लेने के लिए ज़रूर ज़रूर कंसिडर करेंगे। इसके बाद जो आखिरी पीएसयू बैंक है, हालांकि हम इसको थोड़ा कम ट्रेड करते हैं क्योंकि छोटा है और छोटा है तो वॉलेटाइल ज़्यादा है। इंडियन बैंक, इंडियन बैंक की अगर बात करें तो चैनल के हायर साइड पे अभी हमें देखने को मिल रहा है। अगर ब्रेकआउट आता है 180 के लेवल्स का तो हम इसको कंसिडर कर सकते हैं trading के लिए। अदरवाइज आने वाले दिनों में अगर फिर से चैनल के लोअर साइड पे आता है और वहां से एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक देता है, तो जैसा कि हम कई बार इसमें पोजीशंस बनाते रहते हैं, हम लोग उस तरीके से पोजीशंस इसमें फिर से बनाने के लिए देख सकते हैं। इसी के साथ वीडियो को एंड करने से पहले मैं अगेन एक चीज़ रिमाइंड करना चाहूँगा, जो जब भी मैं सेक्टर एनालिसिस करता हूँ तो हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं या काफ़ी लोगों को ये आइडिया ही नहीं होता कि इस तरीके से भी सेक्टर्स के अंदर ट्रेड लिया जा सकता है। बेसिकली मैं बात करना चाहता हूँ ईटीएफ्स के बारे में। तो कभी भी अगर आप किसी सेक्टर के ट्रेंड के बारे में श्योर हो बट आपको ये कंफ्यूजन है कि उस सेक्टर के अंदर पर्टिकुलरली मुझे किस स्टॉक के अंदर एंट्री लेनी चाहिए या किसी पर्टिकुलर स्टॉक में आपको सही रिस्क रिवॉर्ड के साथ एंट्री अगर नहीं मिल पा रही है ऐसे में, बट फिर भी अगर आप उस सेक्टर के अंदर पोजीशन बनाना चाहते हो या उस सेक्टर के अंदर सेफ्टी के साथ पोजीशन बनाना चाहते हो, तो ईटीएफ्स एक काफ़ी बढ़िया तरीका हो जाते हैं इस तरह से सेक्टर के अंदर ट्रेड लेने के लिए। तो अगर आप आने वाले दिनों में बैंकिंग के अंदर पोजीशन बनाने के लिए देख रहे हो या बैंकिंग के अंदर अच्छा मौका मिलता है हमें पोजीशन बनाने के लिए, और वैसे में कोई पर्टिकुलर बैंक आपको समझ नहीं आता या कंफ्यूजन होता है कि किसी पर्टिकुलर बैंक में मुझे समझ नहीं आ रहा किस में पोजीशन बनाए, तो आप सिंपली बैंक के ईटीएफ में, और जिस बैंक के ईटीएफ की मैं बात कर रहा हूँ वो है बैंक बीज, उसके अंदर भी पोजीशन बना सकते हैं, जिससे आपके लिए काफ़ी ईजी और काफ़ी सिंपल हो जाता है और आप कंफ्यूज नहीं होते कि ये 10-15 बैंक है इसमें से किस में पोजीशन बनाए।
आप सिंपली जा करके पूरे सेक्टर के ऊपर अपना पैसा लगा सकते हैं। एंड बिलीव मी, कभी-कभी पूरा सेक्टर अच्छे से मूव करता है बट आपका पर्टिकुलर स्टॉक शायद मूव ना करे, तो पर्टिकुलर स्टॉक के ट्रेंड को कैप्चर कर पाना कई बार थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। बट अगर सेक्टर का ट्रेंड आपको कैप्चर करना है तो वो कंपेरेटिवली ईजी और थोड़ा ज़्यादा सिंपल होता है। तो अगर आपको पर्टिकुलर स्टॉक्स में कभी कंफ्यूजन होता है तो आप सिंपली सेक्टर्स के ऊपर भी जाकर के बेट ले सकते हैं। अगर आपको ओवरऑल बैंकिंग के ऊपर बेट लेना है तो आप बैंक बीज में जा सकते हैं। और जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया, पीएसयू बैंक्स में अच्छा ट्रेंड चल रहा है, तो पीएसयू बैंक्स में अगर आपको पोजीशन बनानी हो तो आप पीएसयू बैंक बीज के अंदर पोजीशन बना सकते हैं। आज की वीडियो इतनी थी। जल्दी से मेरे को चैट के अंदर बताओ कि जितने भी हमने स्टॉक्स आज डिस्कस करे उसमें से सबसे बढ़िया चार्ट आपको किसका लगा, और कोई ऐसा स्टॉक है जिसमें आपको मन कर रहा है कि नेक्स्ट वीक आप पोजीशन बनाने के लिए देखने वाले हो, और अगर कोई स्टॉक हमसे मिस हो गया है तो उसको भी आप कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर कर सकते हो। और इन जितने भी स्टॉक्स आज हमने डिस्कस करे, किसी में भी अगर अच्छी एंट्री की अपॉर्चुनिटी बनती है या हम खुद अगर एंट्री ले रहे होंगे तो Big Bulls Club के अंदर हम शेयर कर देते हैं। तो डेफिनेटली Big Bulls Club को आप ज्वाइन कर सकते हैं। फायदा आपका ये होता है कि जो मार्केट में कंफ्यूजन या पैनिक होता है वो आपका खत्म हो जाता है। साथ ही साथ अगर आप मार्केट को बहुत ज़्यादा समय नहीं दे पाते हो तो हम लोग जो रिसर्च करते हैं, हम लोग जो स्टॉक्स को फॉलो करते हैं, उसका फ़ायदा आप उठा सकते हो। एंड डायरेक्टली हम लोग स्टॉप लॉस और targets के साथ स्टॉक्स को शेयर कर देते हैं, तो डायरेक्टली आप उसमें ट्रेड ले सकते हो बिना ज़्यादा समय वेस्ट करे या बिना ज़्यादा कंफ्यूज हुए। तो इन सब चीज़ों का फ़ायदा उठाने के लिए Big Bulls Club आप ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट के अंदर और वीडियो के एंड में भी आपको मिल जाती है लिंक, तो जल्दी से जाके आप उसको ज्वाइन करिए। एंड सिक्स मंथ के प्लान के ऊपर काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट चल रहा है, तो उसका भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। आज की वीडियो इतनी थी, फिर मिलेंगे ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।